कृष्णा। richa astro vision में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत। आज का ये जो वीडियो है ये बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाला है, क्योंकि आज हम ये जानेंगे कि
किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में धर्म त्रिकोण के Houses यानी कि एक पाँच नौ भाव जो हैं, जिन्हें कि पूर्व पुण्य भाव भी कहा जाता है, तो यदि ये तीनों भाव यदि किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में पॉजिटिवली स्ट्रांग हो तो वो किस तरह से व्यक्ति को जीवन में ग्रेट success अचीव करने में बहुत मदद कर सकते हैं। तो इसी विषय पर आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। तो देखिए, धर्म त्रिकोण के Houses एक पाँच नौ जिन्हें कि पूर्व पुण्य भाव भी कहा जाता है, तो यदि यहाँ पर इनकी इन तीनों भावों की स्थिति शुभ हो, यहाँ पर शुभ ग्रह यदि प्लेस्ड हों और इनके जो स्वामी ग्रह हैं वो भी बर्थ चार्ट में वेल प्लेस्ड हों, केंद्र स्पेशली केंद्र या त्रिकोण में वेल प्लेस्ड हों, उनके ऊपर शुभ ग्रहों की दृष्टि हो, तो ये व्यक्ति के पूर्व जन्म के शुभ कर्मों को भी दर्शाते हैं। तो इसी तरह से इन तीनों एक पाँच नौ पूर्व पुण्य भावों में यदि अष्टक वर्गा के स्कोर जो है प्रत्येक भाव में 25 से ऊपर हो तो भी ये व्यक्ति के बर्थ चार्ट को जो है पॉजिटिवली स्ट्रांग बनाते हैं, उसे पॉजिटिव स्ट्रेंथ जो है वो प्रदान करते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इन्हीं तीनों भावों के ऊपर चर्चा करने वाले हैं कि किस तरह से ये भाव यदि पॉजिटिवली स्ट्रांग हो तो व्यक्ति की महान सफलता में अपना योगदान देते हैं, व्यक्ति को जीवन में जो है डिज़ायर्ड success अचीव करने में अपना योगदान प्रदान करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं हमारे बर्थ चार्ट के नौवें भाव की, उसके बाद पांचवें भाव की और उसके बाद जो है प्रथम भाव की, जिसे कि एक स्ट्रॉन्ग केंद्र और त्रिकोण माना जाता है। तो देखिए, जो हमारे बर्थ चार्ट का नौवां भाव है, जिसे कि भाग्य भाव भी आ, कहा जाता है, वो हमारे जीवन में रिप्रेजेंट करता है धर्म को, स्पिरिचुअलिटी को, गुरु को, हायर लर्निंग को, फादर को और लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग को भी।
तो जो हमारे बर्थ चार्ट का नवम भाव है वो उन सभी अच्छे या बुरे कर्मों के रिजल्ट को दर्शाता है, अच्छे या बुरे कर्मों के फल को दर्शाता है, जिसे कि हम पिछले जन्म में, पास्ट लाइफ में जो है कंप्लीट कर चुके हैं। यानी कि हमारे जो कंप्लीटेड कर्म हैं, अच्छे या बुरे, जिन्हें कि हम पास्ट लाइफ में पूरा कर चुके हैं, उसे ही हमारे बर्थ चार्ट का नवम भाव दर्शाता है और इसी को हम भाग्य भी कहते हैं। तो यदि किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में जो नवम भाव है वो पॉजिटिवली स्ट्रांग है, वहाँ पर शुभ ग्रह प्लेस्ड हैं और जो नवम भाव का जो स्वामी ग्रह है वो भी बर्थ चार्ट में वेल प्लेस्ड है, उसके ऊपर शुभ ग्रहों की दृष्टि है, अष्टक वर्गा में भी एटलीस्ट 25 से ऊपर पॉइंट्स जो हैं नवम भाव में हैं, तो ये सारी स्थिति व्यक्ति को जो है पॉजिटिवली, उसके बर्थ चार्ट को पॉजिटिवली स्ट्रांग बनाती है, उसे पॉजिटिव स्ट्रेंथ जो है वो प्रदान करती है। क्योंकि देखिए, जीवन में डिज़ायर्ड success अचीव करने में किसी भी व्यक्ति को भाग्य का जो सपोर्ट है, लक का सपोर्ट जो है वो बहुत ज़रूरी है। क्योंकि देखिए, कोई व्यक्ति जीवन में भले ही कितना भी हार्डवर्क क्यों ना कर ले, कितना भी संघर्ष क्यों ना कर ले, कितनी भी मेहनत क्यों ना कर ले, जब तक कि उसे भाग्य का सपोर्ट नहीं मिलता तब तक वो जीवन में डिज़ायर्ड success को अचीव नहीं कर पाता, उस लेवल की success को नहीं अचीव कर पाता जिस तरह की वो पाना चाहता है। तो किसी भी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में जो है नवम भाव जो है वो पॉजिटिवली स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। तो अब हम बात करने वाले हैं हमारे बर्थ चार्ट के पंचम भाव की, 5th house की, जिसे कि सुत भाव भी कहा जाता है। तो देखिए, पंचम भाव जो है वो हमारे जीवन में रिप्रेजेंट करता है हमारे स्किल को, हमारे टैलेंट को, हमारी क्रिएटिविटी को, संतान को, रिलेशनशिप को और मंत्र साधना को भी। तो जहाँ एक और जो हमारे बर्थ चार्ट का नौवां भाव है वो उन सभी अच्छे या बुरे कर्मों के फल को शो करता है जिसे कि हम पास्ट लाइफ में कंप्लीट कर चुके थे। तो इसी तरह से जो हमारे बर्थ चार्ट का पंचम भाव है वो उन सभी अच्छे या बुरे कर्मों के को शो करता है जो कि हमारे पास्ट लाइफ में अधूरे रह गए थे, तो जिन्हें कि व्यक्ति जो है वो इस जन्म में पूरा करता है। तो यदि किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में 5th house में यदि शुभ ग्रह यदि प्लेस्ड हों, उसके ऊपर 5th house के ऊपर शुभ ग्रहों की दृष्टि हो और फिफ्थ लॉर्ड जो है वो भी बर्थ चार्ट में वेल प्लेस्ड हो, शुभ नक्षत्रों में हो, तो ये सारी स्थिति व्यक्ति के पास्ट लाइफ के शुभ कर्मों को शो करती है। तो इस 5th house यदि बर्थ चार्ट में शुभ स्थिति में है तो इस बात की प्रबल संभावना है कि व्यक्ति जो है बहुत टैलेंटेड हो सकता है और और ये टैलेंट जो है उसका इस जन्म में ग्रेट success अचीव करने में भी बहुत मदद कर सकता है। क्योंकि देखिए, यदि 5th house जो है वो पॉजिटिवली स्ट्रॉन्ग है तो ज़ाहिर है कि वो जो है 5th house में कोई भी शुभ ग्रह वो 11th house के ऊपर भी आस्पेक्ट करेगा, जो कि हमारे जीवन में इनकमिंग गेन्स को शो करता है। तो इस तरह से एक 5th house में शुभ ग्रहों की प्लेसमेंट होना जो है व्यक्ति के जीवन में महान सफलता को प्रदान करने में अपना योगदान दे सकती है। तो इस सारी स्थिति को हम एक एग्जाम्पल के माध्यम से भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में 5th house में कोई शुभ ग्रह यदि प्लेस्ड है तो ये व्यक्ति को बहुत ज़्यादा टैलेंटेड बना सकता है। तो जैसे कि मान लीजिए किसी क्लास में कोई बच्चा है जो दूसरे बच्चों के कंपैरेटिवली बहुत इंटेलिजेंट है, पूरी क्लास एक तरफ और एक अकेला बच्चा एक तरफ, अपनी बुद्धिमत्ता, अपनी इंटेलिजेंस की वजह से वो दूसरे सभी बच्चों के ऊपर भारी पड़ता है। तो इसी तरह से बहुत बार हम ये भी देखते हैं कि कई लोग जो हैं बहुत लेटर एज में, जैसे कि सेवेंटी, सिक्सटी फाइव या सेवेंटी की एज के बाद जो है ऑकल्ट साइंसेस को सीखना शुरू करते हैं, जैसे कि ज्योतिष वगैरह में अपना इंटरेस्ट शो करते हैं, उसे सीखना शुरू करते हैं। तो ज़ाहिर है कि ये सब चीज़ें उनकी लाइफ में जो है लेट मैनिफेस्ट हो रही हैं, तो ज़ाहिर है कि ये सब जो है वो कंप्लीट होगा, आगे बढ़ेगा उनकी नेक्स्ट लाइफ में। तो इस सारी स्थिति के परिणाम स्वरूप नेक्स्ट लाइफ में इस बात की प्रबल संभावना है कि उनका जो 5th house है उसमें जो है शुभ ग्रह जो हैं वो वेल प्लेस्ड हों कि, और ये सारी स्थिति उनको जो है दूसरे लोगों के कंपैरेटिवली जो है अधिक टैलेंटेड बनाती है, अधिक प्रतिभा संपन्न बनाती है, क्योंकि जिन लोगों ने किसी काम को इसी जन्म में शुरू किया है तो उनके कंपैरेटिवली जिन व्यक्तियों के बर्थ चार्ट में जो 5th house है वो पॉजिटिवली स्ट्रॉन्ग है, उसमें शुभ ग्रह यदि प्लेस्ड हैं तो वो शो करता है कि ये व्यक्ति जो है पूर्व जन्म जिस काम को लोग जो हैं उनके साथ वाले व्यक्ति जो है इस जन्म में शुरू करके पूरा करेंगे, ये व्यक्ति जो है पहले से ही पूर्व जन्मों से उस काम को करते हुए आ रहे हैं और इस जन्म में वो जो है पास्ट लाइफ के अधूरे कर्म जो हैं उनके वो 5th house में शुभ ग्रहों के रूप में जो है मैनिफेस्ट हो रहे हैं।
तो ये सारी स्थिति उनको जीवन में अत्यधिक टैलेंटेड बना सकती है, उनकी जीवन की सफलता में जो है अपना अत्यधिक योगदान दे सकती है। और इसी इसके विपरीत यदि मान लीजिए किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट के 5th house में पाप ग्रह प्लेस्ड हैं, जैसे कि शनि, राहु या केतु जैसे ग्रह प्लेस्ड हैं और उनके ऊपर पाप ग्रहों की भी दृष्टि है, और स्पेशली 5th house में यदि केतु ग्रह प्लेस्ड है, उसके ऊपर पाप ग्रहों की भी दृष्टि है, तो ये सारी स्थिति इस बात को शो करती है कि व्यक्ति के पास्ट लाइफ के कुछ अनसेटल्ड, अधूरे जो रिलेशनशिप हैं वो इस जन्म में भी व्यक्ति के जीवन में प्रॉब्लमेटिक सिचुएशंस को क्रिएट करने वाले हैं। उसको रिलेशनशिप से संबंधित जो है वो फ्रस्ट्रेशन, एक जो नेगेटिविटी जो है उसके जीवन में ये सारी स्थिति ला सकती है। तो इस तरह से 5th house का शुभ स्थिति में होना, वेल प्लेस्ड होना व्यक्ति को जीवन में टैलेंटेड बना सकता है, उसकी जीवन की सफलता में अत्यधिक योगदान प्रदान कर सकता है। अब हम बात करने वाले हैं हमारे बर्थ चार्ट के first house की, जिसे कि एक स्ट्रॉन्ग केंद्र और त्रिकोण माना जाता है। तो देखिए, first house से, हमारे बर्थ चार्ट के first house से हम खुद को रिप्रेजेंट करते हैं और first house का पॉजिटिवली स्ट्रॉन्ग होना किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में बहुत ज़रूरी है। और यदि हमारे बर्थ चार्ट का जो प्रथम भाव है वो शुभ स्थिति में है, उसके ऊपर शुभ ग्रहों की दृष्टि है, फर्स्ट लॉर्ड जो है वो बर्थ चार्ट में वेल प्लेस्ड है, स्पेशली केंद्र या त्रिकोण में प्लेस्ड है, शुभ नक्षत्रों में है, तो ये सारी स्थिति जो है व्यक्ति को जीवन में कड़े से कड़े संघर्ष का सामना करने की क्षमता प्रदान करती है और व्यक्ति को डिज़ायर्ड success अचीव करने में जो है बहुत मदद करती है। तो देखिए, व्यक्ति के बर्थ चार्ट में भले ही कितने भी राजयोग क्यों ना हो, दूसरे ग्रह कितने भी वेल प्लेस्ड क्यों ना हो, इन सभी राजयोगों का संपूर्ण फल, संपूर्ण लाभ व्यक्ति को तभी मिल पाता है यदि व्यक्ति का जो है first house जो है वो पॉजिटिवली स्ट्रांग हो, उसके बर्थ चार्ट में जो पूर्व पुण्य भाव हैं वो पॉजिटिवली यदि स्ट्रांग हो तभी व्यक्ति जीवन में जो है वो महान सफलता प्राप्त कर सकता है। तो इसके विपरीत यदि व्यक्ति के बर्थ चार्ट में पूर्व पुण्य Houses जो हैं 1, 5, 9, उन उनकी जो स्थिति है वो नेगेटिव है, वहाँ पर खराब ग्रहों के योग बने हुए हैं, तो ये सारी स्थिति व्यक्ति को जीवन में सफलता प्राप्त करने में जो है अत्यधिक संघर्ष दे सकती है। व्यक्ति के जीवन में जो है हर क्षेत्र में जो है संघर्ष करना पड़ सकता है, बहुत सी दिक्कतें उसके जीवन में आ सकती हैं इस सारी स्थिति के परिणाम स्वरूप। तो कहने का तात्पर्य तात्पर्य ये है कि व्यक्ति के बर्थ चार्ट में जो है पूर्व पुण्य Houses जो हैं, धर्म त्रिकोण के Houses जो हैं, यानी कि एक पाँच नौ, वो पॉजिटिवली स्ट्रांग होने ही चाहिए। और यदि इन Houses की स्थिति जो है यदि वो नेगेटिव है तो इन सभी Houses का बहुत गहराई से एनालिसिस करने के बाद, पूरे बर्थ चार्ट का बहुत गहराई से एनालिसिस करने के बाद जो है व्यक्ति से जो है रेमेडीज़ करवाई जा सकती हैं, मंत्र उसको दिए जा सकते हैं इस सारी स्थिति को इम्प्रूव करने के लिए, इन सभी जो धर्म त्रिकोण के Houses हैं उनकी स्थिति को इम्प्रूव करने के लिए, उनको पॉजिटिव स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए। क्योंकि देखिए, यदि कोई व्यक्ति जीवन में महान सफलता प्राप्त करना चाहता है तो उसके बर्थ चार्ट में जो धर्म त्रिकोण है, जो पूर्व पुण्य भाव हैं, उनका जो है पॉजिटिवली स्ट्रांग होना बहुत आवश्यक है। तो ये था मेरा छोटा सा विश्लेषण। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें। हरे कृष्णा।